सरला अपनी पड़ोसन विमला से बहुत परेशान थी, क्योंकि विमला के पेट में कोई भी बात इतनी आसानी से पच जाए ये हो ही नहीं सकता था और विमला की लगाई आग तो जल्दी बुझा पाना मुश्किल ही था। एक रोज सरला अपनी बहू पूनम से कहती है,
बहू, वो विमला की बच्ची आज घर आए ना तो मुझे बताइयो।
क्यों माँ जी, क्या हुआ? अब क्या किया है विमला आंटी ने?
अरे क्या नहीं किया ये पूछ तू। कल ही मैंने उसे कहा कि कांता रोज मेरे घर आती है, कुछ ना कुछ ले जाती है, लेकिन वापस नहीं करती। उसे जाकर बोली कि सरला ने तुझे कहा है कि तू एक नंबर की लालची है और उसके घर से खाने की चीजें मांग कर ले जाती है पर वापस ही नहीं देती है।
तो इसलिए कल शाम को आपकी और कांता आंटी की बहस हो रही थी।
हाँ, मुझसे कह रही थी कि जिससे तू मेरी बुराई करती है वो भी तो तेरी बहू की बुराई करती है।
मैंने विमला आंटी का क्या ही बिगाड़ा माँ जी?
अरे वो तो है ही पागल, तू इतना उनकी बातों पर ध्यान मत दिया कर। कल ही उर्मी नहीं है पीछे गली वाली, उसकी भी बुराई कर रही थी कि उसकी बहू का किसी के साथ चक्कर चल रहा है।
अब देर शाम सरला अपने हॉल में बैठी होती है, तभी विमला आती है और सरला से कहती है,
सरला, तुझे पता है कल से ही कांता की बेटी पिंकी घर नहीं आई है। मैं कह रही थी ना, किसी के साथ भाग गई है।
क्या कह रही है तू, सच में क्या?
तेरे सर की कसम सरला, झूठ ना बोलूं मैं।
अच्छा ठीक है, ये तो बता कांता कहाँ है अभी?
चल देख कर आते हैं क्या चल रहा है इसके घर में।
अब विमला की बात पर जैसे ही सरला कांता के घर जाने के लिए घर से निकलती है, वैसे ही सरला की बहू पूनम खुद से कहती है,
वैसे तो माँ जी विमला को चुगलखोर कहती हैं, लेकिन जैसे ही माँ जी किसी की चुगली सुनती हैं तो उनसे रहा भी नहीं जाता है।
अब जैसे ही सरला कांता के घर जाती है तो कांता किसी से फोन पर बातें कर रही होती है। तभी विमला सरला से धीरे से कहती है,
देख किसी से बातें कर रही है ना, और चेहरा भी उतरा हुआ है।
कांता कैसी है और क्या कर रही है? पिंकी नहीं है क्या घर पर?
कहीं होगी, आजकल के बच्चे घर में भी कहाँ टिकते हैं।
वो तो अपने नानी के घर गई है, दो तीन दिन में आएगी।
अब सरला और विमला वहां से चले जाते हैं और विमला सरला से कहती है,
मैंने कहा था ना कि पिंकी भाग गई है।
ये बातें अगली सुबह तक पूरे मोहल्ले में फैल जाती है और अब ये कांता को पता लगता है तो विमला के घर कांता आती है और वो देखती है कि विमला के घर से अजीब सी बदबू आ रही है और वो तभी देखती है कि विमला सामने से आ रही है और वो कांता को देखकर कमरा बंद कर देती है और कांता से कहती है,
अरे तू अंदर कहाँ चली आ रही है, गेट तो बजाया कर।
वो सब छोड़ और तू ये बता, कि तूने घर में ये क्यों कहा कि मेरी बेटी पिंकी भाग गई है।
जो सच था वही तो बोलूँ ना। अब सच्चाई होती ही इतनी कड़वी है कि लोगों को बुरा लग जाता है।
तुझे तो मैं देख लूंगी विमला, जिस तरह से तूने मेरी बदनामी करवाई है वैसे ही मैं खोलूंगी तेरे काले धंधे का राज।
क्या काले धंधे? कौन से काले धंधे? क्या बोली तू?
कांता और विमला में खूब लड़ाई होती है। अब अगली सुबह ही पूनम अपने दरवाजे पर झाड़ू लगा रही होती है। तभी उसे नाले से बहुत ही गंदी बदबू आती है। तभी वो अपनी सास सरला को घर आकर कहती है,
माँ जी, मुझे ना आपसे काफ़ी समय से ये कहना था कि जब भी मैं दरवाजे पर झाड़ू लगा रही होती हूँ तब विमला आंटी के घर के जैसी गंदी बदबू आती है, वैसे ही आज नालियों में से भी आ रही थी।
चुप कर बहू, किसी से बोल मत दियो ये सारी बात। विमला का बेटा महेश कच्ची शराब बनाता है, उसकी ही बदबू होगी, सबको ही पता है इस बारे में, लेकिन कोई बोलता नहीं है।
माँ जी, लेकिन ये तो गलत है ना, ऐसी गंदी शराब की वजह से कितने लोगों की जान जाती है, पर आपको पता है फिर भी आप चुप हैं।
वो हमारी पड़ोसन है, क्या ही बोल सकते हैं, जाने दो, छोड़ो इस बात को।
पूनम को ये बात पता चलती है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है। अब सरला के मकान में एक किराएदार रहा करते थे। वो दो दिनों तक घर नहीं आए तो विमला पूनम से देर शाम कहती है,
बहू, तूने झुमरी को देखा है? वो दो दिन से आई नहीं है, उसका पति भी नहीं आया है।
अब विमला ये बातें कर ही रही होती है कि झुमरी एक दो साल की बच्ची को गोद में लिए सफेद साड़ी में अपने घर आती है और जैसे ही वो पूनम को देखती है वैसे ही वो पूनम के गले लगकर रोने लगती है। तभी पूनम झुमरी से कहती है,
क्या हुआ झुमरी, ये सब सफेद साड़ी मांग सुनी, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना?
दीदी कुछ ठीक नहीं है, इसका बाप शराब पी पी कर मर गया और हमें अकेला छोड़ गया।
अब जाने वाले का क्या कर सकते हैं?
दीदी वो विमला के घर की कच्ची शराब पीता था, मैं उसे बचा नहीं पाई।
हम थोड़े कहते थे ले जाओ, वो तो खुद ही आता था।
विमला बेशक बातों को इधर उधर करती थी, लेकिन अपने घर की बात को कहीं बाहर नहीं जाने देती थी। अब पूनम विमला की हरकत सुधारने का जिम्मा उठाती है, लेकिन उससे पहले ही ऐसा कुछ होता है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। अब अगली सुबह विमला सरला के घर आती है और सरला से कहती है,
तुझे पता है कल तेरी किराएदार झुमरी तेरी बहू को कह रही थी कि उसका पति मेरे यहाँ की शराब पीने से मरा है,
लेकिन कह तो सच ही रही थी, कच्ची शराब कौन सी अच्छी होती है।
लेकिन तेरी बहू भी उसे मेरे खिलाफ भड़का रही थी।
मेरी बहू ऐसी नहीं है, वो बहुत अच्छी है, तू उसके बारे में कुछ भी मत बोल।
सरला और विमला की इस बात पर बहस हो जाती है। तभी पूनम भी वहां आती है और विमला के जाने के बाद वो अपनी सास को समझाती है।
और विमला के जाने के बाद पूनम अपनी सास से कहती है,
माँ जी, विमला आंटी तो बस चुगली कर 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 हर किसी से लड़ती हैं, लेकिन अपने घर में क्या कुछ चल रहा है किसी को बताती तक नहीं है। लेकिन इस बार उन्हें सबक सिखाना ही होगा कि कैसा लगता है जब अपने घर की बात बाहर आती है तो।
अब देर रात दो बजे विमला के घर पर छापा पड़ता है और पुलिस विमला के बेटे को पकड़ कर ले जाती है। सुबह सारे मोहल्ले में लोग विमला पर हंस रहे होते हैं, उसकी बातें करते हैं। तभी विमला के घर कांता जाती है और विमला से कहती है,
कैसा लगा तुझे अपने बारे में मोहल्ले वालों से सुनकर?
तो वो तू ही है जिसने मेरे बेटे को जेल भिजवाया है।
वो तेरा कर्मा है, मैं भला क्यों बोलूंगी किसी से कुछ। जिसने भी किया तुझे सबक जरूर मिलेगा कि कैसा लगता है अपनी बदनामी देखकर।
लेकिन विमला इस बात पर भी कांता से झगड़ लेती है, लेकिन ये तो किसी और ने ही किया था, अब किसने ये भी विमला को जानना था। देर शाम विमला सरला के घर आती है और सरला से कहती है,
मेरी वजह से आज मेरा बेटा मुसीबत में है। तेरी जो झुमरी थी वो ही जांच कर रही थी, उसका पति मरा नहीं, मेरे यहाँ कितने दिन शराब लेने आता था, लेकिन उसने ही छापा मरवा दिया। मैं झुमरी को भी सारी बातें बताया करती थी।
क्या बात कर रही है, वो दुखियारी सी दिखने वाली झुमरी पुलिस से थी?
हाँ वही, और उसका पति ही मेरे महेश को पकड़ कर ले गया है अपनी टीम के साथ मिलकर।
बता, अब तक तो मैं तुझे शातिर समझती थी, लेकिन तू तो लोल निकली।
सरला की बहू पूनम को भी ये सुनकर काफी हैरानी होती है कि सच में झुमरी ने जो भी किया वो काबिले तारीफ थी और विमला का भांडा फोड़ हो चुका था, जिसकी वजह से विमला को तो सबक मिला ही, लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये थी कि कच्ची शराब का धंधा जो विमला का बेटा करता था वो भी पकड़ा जाता है।